गैस पर कढ़ाई चढ़ा दी है और उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे ड्राई फ्रूट को फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पे सिर्फ मैं काजू ले रही हूँ, काजू को मैं फ्राई कर लूँगी। तो कोई आधा साबुत है और कोई टुकड़ा टुकड़ा भी है, तो साबुत को मैं डेकोरेशन के लिए रख लूँगी और टुकड़ा टुकड़ा को उपमा में डालूँगी। और उसके बाद यहाँ पे फली दाना है उसको भी फ्राई कर लूँगी। फ्राई हो गया है, उसके बाद इसको निकाल दूँगी। उसके बाद फिर मैं और तेल डाल रही हूँ, उपमा बना रही हूँ तो थोड़ा सा इसमें ज़्यादा डालूँगी तेल। तेल गरम हो गया है, उसके बाद थोड़ा सा जीरा डाल रही हूँ, जीरा भी चटकने लगा है। उसके बाद कड़ी पत्ता डाल रही हूँ, कड़ी पत्ता भी चटकने लगा है। उसके बाद डाल दूँगी प्याज। एक बड़ा वाला प्याज लिए थे और प्याज को भी बारीक चॉप करके इसको डाल देते हैं। प्याज हल्का सा भूरा हो गया है। उसके बाद डाल देंगे डेढ़ कटोरी सूजी। एक कटोरी के बाद आधा कटोरी और डाल दूंगी। गैस का फ्लेम मीडियम है और मीडियम रख के इसको भून लेंगे। चम्मच चलाते जाऊंगी तो देखिए इतना हल्का हल्का सा इसमें कलर आने लगा है और थोड़ा सा और भून लूँगी। तो थोड़ी देर के बाद यहाँ पे कलर आ गया है। उसके बाद इसको मैं निकाल दूंगी एक थाली पर। कढ़ाई साफ हो गया है। उसके बाद डाल दूंगी पानी। तो इसमें मैं ली थी डेढ़ कटोरी सूजी, उसी कटोरी में मैं डालूंगी दो कटोरी पानी। जिस कटोरी में आप लोग सूजी नाप के डालोगे ना, उसी कटोरी में पानी डालिएगा। तो डेढ़ कटोरी सूजी में दो कटोरी पानी, बार बार दो बार बोल दी हूँ क्या, ताकि आप लोग भूले ना, आप लोगों से भी खिला खिला उपमा बने, है ना। तो उसके बाद यहाँ पे नमक डाल दूँगी, हल्का सा नमक डालूँगी क्योंकि उपमा नमकीन हो जाता है। अच्छा से उबाल आ गया है। उसके बाद डाल दूँगी सूजी। और हाँ, एक बात और बता देती हूँ, यहाँ पे अच्छा से उबाल आ जाएगा तभी इसमें भुना हुआ सूजी को डालिएगा। कम उबाल आएगा सूजी को डाल दोगे ना तो खिला खिला एक एक दाना खिला खिला जो बनता है उपमा में वैसे नहीं बनेगा। अच्छा से उबाल आ जाएगा फिर डालिएगा। डालते ही इसको चम्मच चलाते जाएंगे और गैस का फ्लेम हाई रख देंगे। हाई जब तक रखेंगे जब तक पानी अच्छे से ना सोख ले। तो यहाँ पे पानी धीरे धीरे सोखने लगा है। जो ड्राई फ्रूट टूटा फूटा था उसको मैं फली दाना के साथ यहाँ पे डाल दी हूँ और डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर रही हूँ।
और धीरे धीरे आप लोग देखते जाइएगा, यहाँ पे बिल्कुल एक एक दाना खिला खिला बनते जाएगा। आप लोग को ऐसा लग रहा होगा कि यहाँ नहीं, यहाँ गीला है। कई लोगों को इसे सूखा पसंद रहता है, कई लोगों को ऐसे ही पसंद रहता है। जिसको सूखा पसंद हो वो ऐसे करना, दो कटोरी की जगह में डेढ़ कटोरी पानी ले लेना, फिर इसे और सूखा हो जाएगा। तो, तो यहाँ पे देखिए सूखते जा रहा है और गैस का फ्लेम यहाँ पे मैं लो करके ही इसको पका रही हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को मैं फैलाते हुए और उठा के दिखाऊंगी, एक एक दाना खिला खिला बना है और बहुत ही टेस्टी टेस्टी उपमा की recipe बनी है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इसको प्लेट में सर्व करते हैं। तो यहाँ पे ना आप लोगों को चम्मच से मैं दिखाऊंगी किनारे किनारे को गिराते हुए, और देखिएगा कितना यमी यमी दिख रहा है ना। गिराते हुए दिखाऊंगी ना तो एक एक दाना आप लोगों को दिखाई देने लगेगा। जैसे उपमा में हम लोग पसंद करते हैं वैसे ही बना है। तो आप लोग भी ऐसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप लोग भी खा लीजिएगा काजू के साथ। तो कैसे लगी आप लोगों को मेरी यह recipe कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा।